अधालो गाईज मैं जाफर कॉलेजवाला और आप देख रहे है एनिंग्स आप दे तो सबसे पहले तो यार गस एक आटकेंसन ने कर लगाई एक शांदार सेंचुरिय लेकिन बाई से मांने के हम भर-भर के माफी क्योंकि यार एटकेंसन भाई आपकी शांदार इनिंग्स के उम्हार किया तक कि अपने अपने पडूना उसकी ओका हूँ से बावजूत क्वेजे साथ सब्सक्राइब से झोड़े ओर जट Yumकar को विखन आञा आ मतढ़से सोटॉ और बनाओ वैसे भी तो आपकी बैटिंग का जो कोर है जो आपकी टीम के अंदर रोहित राहूल और कोली है वो तो मुझे इसा लगता है कि यही तीनों है मिलेंद रतना के प्रभाद जैसूरिया और कमिंदु मेंडिस जो भी बैटिंग करनी है वह इन्हों नहीं करनी है बाकी चांदीमल मैंथ्यूस मेंडिस यह सब तो क्या दूसरी शकल देखेंगे और क्या है कि मेंडिस तो फिर भी इंगड होके बाहर बैट गए अब कल भी दे टेस्ट मैच है यह टी ट्वेंटी नहीं है प्रभाद जैसूरिया ने टेस्ट करिया कुछ ज्यादा ही सीरियसली ले लिए लेकिन इन दोनों के जाने के बाद शुरू हुआ जिद्धा मिल कमिंदु मेंडिस शो जिसके अंदर मुने चोहतर बॉल के अंदर 120 रन बनाया कि अब यह समझ में आया है कि उस रूल के बाद एमसी सी वाले क्रिकेट के अंदर जो रूल के साथ करते रहते हैं वह आप यह नया रूल बनाने वाले कभी भी लॉट्स मैच होगा और कोई हमारी विंडो तोड़ेगा तो उसे 500 रूपए हमारे फंड में डालना पड़ेग अब ऐसा कुछ रूल उन्होंने बनाया है कि एक आश के पैसर लेंगे कमेंडो मेंडिस से एक सिक्स उन्होंने मारा जिसमें बिल्कुल एक्सपेटेटर का और मुस्स सिर फोड़ा सर पे बॉल तो लगी गई थी लेकिन हो तो अच्छी कि किसमत अच्छी थी भाई कि कि जा जो रूड भाई सामने कैश भी छोड़ दिया उनका बास्ता ट्रंड पर लेकिन चीक है कैसे चूट सकते हैं वैसे उस कैश से पहले भी काफी अच्छा ही खेल रहे थे कि अगर वह आउट ना होते और उनका पार्टनर जो दूसरे एंड पर खेल रहा था वह आउट हो जात अब भी उनकी आउट मैचे समच चैप आ रही है और मुझे तो समझ में नहीं आ रहा कि कोई बात क्यों नहीं कर रहा है इसकी यह तो मतलब नेक्स प्रॉटेजी है यह क्या शांदार बोलिंग कर रहे हैं और यह तो सिब शांदार बैटिंग तो करी रहें लेकिन यह दो हा इंगलेंड का बंदा होता तो अब तक तो बिज्डम और गार्डियन और लंडन के निउस पेपर उन जाने क्या क्या कि यह वैसे मैंने यह भी सुना है कि जो शिलनंकन के बैटर से यानिके दामिंट करूनरत ने दिनेश चंदी मल अंजिलो मैथ्यूस और उन्हों ने जो ह और खुद की एवरेश सुधार ने चक्कर में उनके प्लान की पूरी ऐसी चीत ऐसी करती है इसलिए वो लोग करता ही खुश नहीं लेकिन जो काम कल नहीं हो सका वो आज हो जाएगा और एफेक्टिवली मुझे सा लग रहा है कि आज यह मैच खतम हो जाना चाहिए कि शिलन हमारी कोई अपडेट मसना कर पाएं धन्यवाद